हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज हम चेक करेंगे कि हमारी तैयारी कैसी चल रही है, है ना। चूँकि आप लोग कोर्स से पढ़ रहे होंगे, क्योंकि चूँकि अभी नोटिफिकेशन आया नहीं है एग्ज़ाम का, ग्रेड टू का, और बहुत जल्दी आने वाला है, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम कुछ ANTONYMS डिस्कस करेंगे, ठीक है, ताकि आपको ये भी पता चले कि आप तैयारी कैसे कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहला वर्ड है आपके सामने फ्लड। फ्लड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बाढ़ आ जाना, है ना, बाढ़ आ जाती है ना, पानी पानी हो जाना। और इसका जस्ट ऑपोजिट, ये मैं वो वर्ड बता रहा हूँ जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो इसका जो ऑपोजिट होगा वो होगा ड्रॉट। ड्रॉट का मतलब क्या होता है? ड्रॉट का मतलब होता है सूखा पड़ जाना, ठीक है। तो फ्लड का जस्ट ऑपोजिट जो होता है ना वो ड्रॉ होता है, और इसका मतलब होता है सूखा। नेक्स्ट वर्ड है असॉल्ट। असॉल्ट का मतलब क्या होता है? किसी के साथ मारपीट करना, है ना। जैसे आपने सुना होगा ये वर्ड कई बार, असॉल्ट हुआ है, असॉल्ट हुआ है मतलब मारपीट करना। इसका जस्ट ऑपोजिट होता है उसको जाके डिफेंड करना। डिफेंड करना मतलब क्या होता है? डिफेंड करना मतलब बचाना होता है। मैं आपको ये वो वर्ड है जो कई बार एग्जाम में पूछे हुए हैं। अगला वर्ड देखते हैं, अगला वर्ड क्या है। नेक्स्ट वर्ड है आपके सामने शैलो। शैलो का मतलब जानते हैं आप क्या होता है? जैसे कोई गड्ढा खोदा है और वो गड्ढा जो है ना वो बस ऐसे थोड़ा सा खोद के और उसको छोड़ दिया, जिसको हिंदी में बोलते हैं छीछरा। इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है ना वो होता है डीप। तो डीप का जस्ट ऑपोजिट जो होता है ना ये क्या होता है? शैलो होता है। अगला वर्ड है जेन्यून। जेन्यून का मतलब क्या होता है? जेन्यून का मतलब आपने सुना होगा कि ये जो आदमी है ये जेन्यून है। जेन्यून का मतलब होता है रियल, या जेन्यून का मतलब होता है ऑथेंटिक। ये वर्ड काफ़ी बार एग्जाम में आता है। इसका ऑपोजिट क्या होता है? इसका ऑपोजिट होता है फेक। फेक का मतलब होता है जाली, या फिर इसको आप बोल सकते हैं स्प्यूरियस, या फिर आप इसको बोल सकते हैं आर्टिफिशियल। जो आर्टिफिशियल होता है ना, फेक होता है, तो वो ये वर्ड होता है। बोलो क्लियर है? आर्टिफिशियल गहने नहीं लाती है महिलाएं, नकली, है ना। एक तो सोने का होता है उसको घर पे रख जाती है, वो नकली पहन के नहीं जाती है, वही वाला है ये, बोगस। एक वर्ड है हॉस्टाइल। हॉस्टाइल का मतलब आपने एक वर्ड सुना होगा हॉस्टिलिटी, ये मैंने कई बार बताया आपको। एंटीपैथी, एनमिटी, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दुश्मनी, है ना। आपकी दुश्मनी कबल मुझे, आपकी दोस्ती से डरता हूँ। इसका ऑपोजिट जो होगा ये होगा फ्रेंडली। नेक्स्ट वर्ड है बॉइस्चरस। बॉइस्चरस का मतलब क्या होता है? बॉइस्चरस का मतलब होता है एक तरह से स्टॉर्मी, है ना, इनक्लेमेंट।
इन तीनों का एक ही अर्थ होता है, वो अर्थ अर्थ होता है तूफानी। और इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है वो होता है पीसफुल। पीसफुल मतलब शांत। बॉइस्चरस का मतलब तूफानी होता है और पीसफुल का मतलब क्या होता है? शांत। नेक्स्ट वर्ड अगर आप देखेंगे नोटोरियस। नोटोरियस तो आपको मैंने बता ही रखा है, एग्जाम में भी आया था अभी वर्ग एक में। नोटोरियस का मतलब क्या होता है? नोटोरियस का मतलब होता है कुख्यात। इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है वो होता है फेमस। फेमस का मतलब होता है प्रख्यात, फेमस। एक वर्ड है सबमिसिव। सबमिसिव का अर्थ क्या होता है? सबमिसिव का अर्थ होता है कि जो फ्लेक्सिबल होता है, जो वातावरण के अनुसार ढल जाता है, उसको सबमिसिव बोलते हैं। जिसका जैसे कि इसका एटीट्यूड जो है ना वो सबमिसिव है। इसका जस्ट ऑपोजिट होता है स्टबन। स्टबन का मतलब होता है अड़ियल टाइप का, वातावरण के अनुसार जो ढलता नहीं है। एडमेंट इसको हम बोल सकते हैं। एडमेंट मतलब अड़ियल, या फिर उसको आप बोल सकते हैं रिजिड। ये इसके सिमिलर वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड अब आप देखेंगे स्लेंडर। स्लेंडर का मतलब होता है किसी की निंदा करना। इसका जो उल्टा होता है ये होता है एडमायर। एडमायर का मतलब होता है किसी की प्रशंसा करना, ठीक है। अगला वर्ड है बोल्ड। बोल्ड का मतलब आप जानते हैं डेयरिंग, या इसको हम बोल सकते हैं ओडेशियस, बहादुर। इसका जो ऑपोजिट होता है ये होता है टिमिड। टिमिड का मतलब क्या होता है? टिमिड का मतलब होता है डरपोक। नेक्स्ट वर्ड अगर आप देखें एक्यूज। एक्यूज का मतलब होता है किसी को दोषी ठहराना, और डिफेंड का मतलब होता है उसका बचाव करना। एक्यूज के साथ प्रीपोजिशन ऑफ लगती है, फिक्स प्रीपोजिशन। अफ्रेड के साथ भी ऑफ लगती है, अफ्रेड ऑफ। फेरोशियस। फेरोशियस का मतलब होता है खूंखार, फेरोशियस। इसका जस्ट ऑपोजिट जो होता है ये होता है जेंटल, जेंटलमैन, व्यवस्थित। इसके बाद आप देखेंगे लेविश। लेविश का मतलब क्या होता है? लेविश का मतलब होता है एक्स्ट्रावेगेंट। एक्स्ट्रावेगेंट का मतलब क्या होता है? खर्चीला, जो बहुत खर्च करता है। इसका ऑपोजिट, इसका ऑपोजिट होता है फ्रूगल। फ्रूगल मतलब होता है मितव्ययी आदमी। फ्रूगल का मतलब क्या होता है? मितव्ययी। पर्निशियस। पर्निशियस का मतलब होता है डेंजरस, और इसका जस्ट ऑपोजिट क्या होता है? बेनिफिशियल, ठीक है। तो I hope कि जितने भी वर्ड मैंने बताए होंगे आपको पहले से भी याद होंगे। इसके अलावा अभी ग्रेड टू का जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा और हम रेगुलर क्लास उसकी स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि नया सिलेबस आएगा और ग्रामर, वोकेबलरी और आपका जो फिगर ऑफ स्पीच है ये सब ऑलरेडी ग्रेड टू के मेंस के कोर्स में मैंने दिया है, ठीक है। तो Layer 3 Education का ऐप डाउनलोड करें और वहाँ पर आप जो भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो अभी MPTET ग्रेड टू हो या ग्रेड वन जो नेक्स्ट आएगा, सीजी अंग्रेजी व्याख्या था, तो सभी के कोर्सेस वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो आप जाके बाय कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपका पी एन एस टी, उसके भी कोर्सेस अवेलेबल हैं। तो Layer 3 Education का ऐप डाउनलोड करें और वहाँ पे पूरा कोर्स बना रखा है, आप उसको लेके और पढ़ना शुरू करें। जैसे एग्जाम आ जाएगा आपकी रेगुलर क्लासेस भी शुरू हो जाएगी, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.